Good afternoon, बच्चो! बच्चो, हम हिंदी की पड़ाई कर रहे हैं, और हिंदी में हम क्या सीख रहे हैं? स्वर सीख रहे हैं, तो हमने कौन-कौन से स्वर सीखे हैं? चलो, एक बार उसका रिविजन करते हैं, ठीके? तो जलो देखो, सबसे पहले कौन सा स्वर आता है? देखो, यह क्या है? कौन सा क्षर है यह? बराबरे, अ से क्या होता है? अ से अनार, अ से अजगर, अ से अमरूद, अक्य बाद में कोन आता है? आ, आ से आम, आम कौन है? फलों का राजा होता है आ से आम फलो का राजा कर देता है मोटा ताजा देखो आ से क्या होता है आग भी होता है आ से आग और आ से क्या होता है आलू आ से आलू सबको पसंद आता है ना आलू तो देखो आग के बाद में आता है इ इसे इमली इसे इंद्रधनुश जो हमें दिखाई देता है आसमान में इसे इंद्रधनुश इसे इमरती इसे इमरती इसे इमली सबसे नयारी खटी मीठी प्यारी प्यारी इसे इमली के बाद में आता है इसे इग इसे इट इसे इग भी होता है और इसे इड भी होता है इसे इक खेतों में उगती इसके रश से चीनी बनती जो हमारे खेतों में इक आता है न उसके रश से क्या बनती है चीनी चीनी का मतलब होता है शुगर याने शकर तो इस एक के रस से शुगर बनती है देखो इसे एक के बाद में कोन आता है उसे क्या होता है उजाला भी होता है और उसे बड़े बड़े आखो वाला कोन होता है येस उसे ओलु देखो आ गया बड़ बड़े आखो वाला उल्लू, उसे उल्लू भी होता है और उसे उपवन भी होता है और उसे उपहार भी होता है तो देखो उसके आगे का आक्षराज हमें सीखना है उसे उल्लू के बाद में आता है उसे उन्ट देखो उसे उन्ट देखो कोई से बड़ा बड़ा उन्ट है तो हमें आज सीखना है ये उसे उन्ट तो चलो आपकी नोटबुक निकालो हम सीखेंगे उसे उट कैसे लिखते हैं उसे उट आपको उसे उल्लो तो आता है ना तो देखो आज हम उसे उट भी सीखने वाले हैं ठीक है तो चलो मैं इसे काती हूँ चलो निकालो एक आधा गोल उसके निचे दूसरा आधा गोल और यहाँ पे एसे एक आधा गोल निकालो और सर के उपर एक आड़ी रेखा देदो हो गया उसे उंट चलो फिर से एक आधा गोल और एक आधा गोल और उसके बीच में से एक छोटा सा आधा गोल निकालो उसे उल्लू एक आधा गोल उसके नीचे और एक आधा गोल और उसके बीच में से एक आधा को निकालो बाहर की तरएप घू से उन्ट और घू से क्या होता है इंद और देखो क्या क्यचित रहे हैं हमारे घू से उन भी होता है घू से उन इससे हम स्वेटर बनाते हैं न तो यह है घू से उन और उसे उर्जा भी होती है जो सूरजचा में मिलती है उसे उर्जा उसे उन्ट उसे उन्ट रेगिस्तान का जहाज आओ कर ले सवारी आज जो उन्ट होता है उसको रेगिस्तान का जहाज बोलते हैं और देखो ये रेगिस्तान का जाज है और देखो ये इसक पे बैटकर हम क्या करते हैं सवारी भी करते हैं ठीक है तो उसे क्या होता है उन्ट और उसे उन होता है ठीक है तो बच्चों देखो आपको ये उसे उन्ट एक पेज भर कर लिखना है कैसे लिखते हम U से उन, एक आधा गोल, उसके नीचे और एक आधा गोल और उसके बीच में से बाहर की तरप एक थोड़ा सा आधा गोल निकालो और सर के उपर एक आड़ी रेखा दे दो तो क्या बन गया उसे उंड उसे उर्जा उर्जा भी होता है ने उसे और उसे क्या होता है उसे उन भी होता है उसे उन तो इस प्रकार आपको एक पेज भरकर उ, उ, उ लिखना है ठीक है? बाइ बाइ